नमस्कार फ्रेंड्स, PALLAVI eduTECH channel में आप सबका स्वागत है। आज 27 फरवरी का करंट अफेयर हम लोग देखेंगे और जो भी घटनाएं 26 फरवरी को घटी है उससे क्या क्या प्रश्न बनते हैं उनके बारे में जो भी जानेंगे, क्या क्या करंट अफेयर के लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न है। उससे पहले जानेंगे कि कल जो आपसे प्रश्न पूछे थे उसका क्या जवाब है। तो कल आपसे प्रश्न पूछा गया था कि हाल ही में किस शहर में अखिल भारतीय ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है। ऑप्शंस आपके सामने है, तो इसका जो आंसर है वो है नई दिल्ली। नई दिल्ली में अखिल भारतीय ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है। आंसर is नई दिल्ली। चलिए अब बढ़ते हैं आज के प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न है कि G20 देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन आपके सामने है कोलकाता, बेंगलुरु, नई दिल्ली, भुवनेश्वर। तो इस प्रश्न का सही जवाब है बी, बेंगलुरु। <clears throat> Bengaluru में G20 देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक आयोजित हुई है। अच्छा, ये आपसे पूछा जा सकता है कि अभी वित्त मंत्री कौन है भारत के? तो वित्त मंत्री कॉमन है, आप लोग सभी लोग बता देंगे वित्त मंत्री कौन है। निर्मला सीतारमन जी हैं, निर्मला सीतारमन, सीतारमन। अगर आपसे आरबीआई गवर्नर का नाम पूछा जाए तो इंडिया के, तो गवर्नर कौन है अभी भारत के आरबीआई गवर्नर? इसको आप ऐसे लिखिए, थोड़ा सा दूरी बना के, आरबीआई के गवर्नर अभी कौन है? तो ये हैं आपके शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। चलिए बढ़ते हैं आज के दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है आज का, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बारिसु कन्नड़ दिमावा, एक बार इसको ध्यान से देखिए, बारिसु कन्नड़ दिमावा महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया गया है? मोदी जी उद्घाटन किए हैं बारिसु कन्नड़ दिमावा ये महोत्सव का, कहाँ पे किए हैं? ऑप्शंस है आपके सामने, आप देख सकते हैं। तो आंसर जो आपका होगा ए, ताल कटोरा स्टेडियम, नई दिल्ली। अभी ताल कटोरा स्टेडियम नई दिल्ली में हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बारिसु कन्नड़ दिमावा महोत्सव का उद्घाटन किया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, <clears throat> हाल ही में ममता बनर्जी द्वारा अपना बांग्ला पोर्टल लॉन्च किया, ये किससे जुड़ा है? अच्छा, ममता बनर्जी कौन है? ममता बनर्जी बहुत फेमस है, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री। तो अपना बांग्ला पोर्टल कहाँ से लॉन्च किया गया है? लॉन्च किया गया है, किससे जुड़ा है? ऑप्शंस हैं आपके सामने, देख सकते हैं। ऑप्शन नहीं पढ़ेंगे, टाइम आपका ज़्यादा चला जाता है। तो इसका जो आंसर है वो बी है, अनिवासी बंगालियों के लिए। अनिवासी बंगाली जो हैं उनके लिए अभी ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री जी ने अपना बांग्ला पोर्टल लॉन्च किया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में जापान ने किस देश के साथ सुरक्षा संबंधों को मजबूत करने के लिए संवाद आयोजन किया है? ऑप्शंस हैं भारत, उत्तर कोरिया, चीन, अमेरिका। तो इसका क्या जवाब होगा? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा चीन। चीन इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न पढ़ते हैं। हाल ही में IFFI यानी क्या होता है? International Film Festival of India. ये लिखेंगे नहीं, इतना टाइम लग जाएगा। International Film Festival of India, IFFI में किसने गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा I have electric dreams. I have electric dreams ये कौन कैसी फिल्म है? ये एक स्पेनिश फिल्म है, SPANISH। ये एक स्पेनिश फिल्म है, स्पेन की फिल्म है और इसने गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता है। किसमें? International Film Festival of India में। 53वें, ये 53वां था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, आयुष मंत्रालय द्वारा आयोजित 4 दिवसीय आयुर्वेद योग और प्राकृतिक चिकित्सा पर एक्सपो होना चाहिए का उद्घाटन कहाँ पर होगा? ऑप्शंस हैं आपके सामने। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाराणसी होगा। वाराणसी में अभी हाल ही में आयुष मंत्रालय द्वारा 4 दिवसीय आयुर्वेद योग और प्राकृतिक चिकित्सा पर एक्सपो का उद्घाटन होगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस INS को बचाव अभियान के लिए ऑन the spot unit, यहाँ देखिए ऑन the spot unit प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया है? ये बहुत important, on the spot unit किसको किया, किस INS को बचाव अभियान के लिए? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी INS निरीक्षक। INS निरीक्षक को बचाव अभियान के लिए ऑन the spot unit प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> हाल ही में किस देश ने फंसे हुए यात्रियों को वापस लाने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, सोयूज अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? कौन सा अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? सोयूज अंतरिक्ष यान। किस देश ने फंसे हुए यात्रियों को वापस लाने के लिए सोयूज अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं आपके सामने दिया हुआ। इस प्रश्न का सही जवाब है ए, रूस। अभी हाल ही में रूस ने अपने देश के फंसे हुए यात्रियों को वापस लाने के लिए सोयूज अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, हाल ही में प्रिंस जिग्मे नामग्याल वांगचुक किस देश के पहले डिजिटल नागरिक बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ए, थाईलैंड। अभी हाल ही में थाईलैंड के प्रिंस भी हैं जिग्मे नामग्याल वांगचुक, और ये पहले डिजिटल नागरिक बने हैं। पहले डिजिटल नागरिक ये कहाँ के हैं? थाईलैंड। सॉरी गलत आंसर हो गया, ये भूटान के हैं। आंसर है भूटान। ये भूटान के प्रिंस हैं जिग्मे नामग्याल वांगचुक। ये जो प्रिंस हैं भूटान के, और ये पहले डिजिटल नागरिक बने हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा भूटान। अगला प्रश्न है आपके सामने, ये आज का आखिरी प्रश्न है। किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ILO के बाह्य लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है? बिमल कोठारी, गिरीश चंद्र मुर्मू, नील मोहन या विश्वजीत राणे। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी, गिरीश चंद्र मुर्मू। अभी हाल ही में गिरीश चंद्र मुर्मू जी को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO के बाह्य लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है। ये भारत के इससे पहले नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भी रह चुके हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। तो इन्हें अभी क्या चुना गया है? ILO के बाह्य लेखा परीक्षक के रूप में। तो ये अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न। आज के प्रश्न खत्म हुए, अब आपसे प्रश्न पूछने का समय है। तो आपका प्रश्न है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आपका प्रश्न है, हाल ही में भारत के राष्ट्रपति व किस देश के राष्ट्रपति भरत जगदेव, इनका नाम देखिए भरत जगदेव में द्विपक्षीय व्यापार समझौता किया है। ऑप्शंस है गुयाना, श्रीलंका, म्यांमार, नेपाल। यानी भारत के राष्ट्रपति मुर्मू जी और किस देश के उपराष्ट्रपति भरत जगदेव के बीच में द्विपक्षीय व्यापार समझौता हुआ है, ये आपको आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिए। अगर आपको अच्छा लगता है तो डेली ज़रूर फॉलो कीजिए वीडियो को। इस हमारे चैनल पे मैथ्स और जीएस के भी वीडियो आते हैं तो आप उन्हें भी देखिए। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।